हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर food khazana with karan में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं तिलोरी। तिलोरी के लिए हम सबसे पहले लेंगे सूजी और सूजी को हम एक बड़े से पतीले में डाल देंगे। हमने एक किलो के करीब सूजी लिया है। एक किलो सूजी में हम तीन लीटर पानी मिलाएँगे और सूजी को अच्छे से मिला देंगे। सूजी को बिल्कुल अच्छे से मिलाना है। फिर उसके बाद उसे गैस पे चढ़ा देंगे और उसे मिलाते रहेंगे। हमें इसे मिलाते रहना है, रुकना नहीं है। इसे हमें कंटिन्यू 10 से 15 मिनट तक चलाना है। दोस्तों, इस रेसिपी में मेहनत तो बहुत है, लेकिन ये उतना ही टेस्टी भी है। इसको हमें मिलाते रहना है, इसे और मिलाना है और मिलाना है और इसे मिलाते ही रहना है। 10 से 15 मिनट तक मैं इसे कंटिन्यू मिलाना है, इसे मिलाते रहना है। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसे फिर से मिलाएँगे अच्छे से और इसे मिलाते ही रहना है। 10 से 15 मिनट तक इसे कंटिन्यू मिलाना है। और जब ये ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तो इसमें धीरे-धीरे पानी भी हम ऐड करेंगे थोड़ा। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते रहेंगे ताकि ये हलवा ना बन जाए। इसे हम लगातार इसलिए चलाएँगे ताकि सूजी नीचे चिपके ना पतीले में। और अब हम इसमें डालेंगे तिल। तिल हमने 100 ग्राम के करीब लिया है। और तिल डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएँगे, फिर से कंटिन्यू इसे मिलाना है। लगातार हाथ चलते रहना ज़रूरी है, नहीं तो नीचे से चिपक जाएगा। और बना रहे हैं हम तिलोरी, उसका बन जाएगा हलवा। और ये हलवा ना बने इसके लिए हमें इसे कंटिन्यू चलाना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च और जीरा का पाउडर। ये बहुत अच्छा फ्लेवर देगा इसमें, और फ्लेवर डालना बहुत ज़रूरी है, तभी तो एक अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें हम थोड़ा और अच्छा टेस्ट लाने के लिए थोड़ा Chat masala ऐड करेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिलाएँगे। और इसमें बीच-बीच में पानी ऐड करना ज़रूरी है।
अब ये हमारा अच्छे से पक चुका है और अब हम इसे एक खुले से बड़े से बर्तन में निकालेंगे। मैंने तो परात में निकाला है, आप अपने हिसाब से किसी बर्तन में, बड़े से बर्तन में ही निकालें क्योंकि ये बहुत गर्म होगा इस टाइम पे। और अब हम इसे सुखाएंगे। इसको हम इस तरीके से चम्मच से छोटे-छोटे इसको डिप करते हुए निकाल के डालते जाएंगे। इसको हम धूप में सुखाएंगे और इसको हम साड़ी पे या फिर चुन्नी पे डालेंगे। हमने इस तरीके से पूरा इसे सूखने को डाल दिया है। हमने इसे साड़ी पे इसलिए डाला है ताकि ये बाद में अपने आप सूखने के बाद निकल जाए। तिलोरी को हम दो से तीन दिन अच्छे से सुखा। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इसे कड़ी धूप में दो दिन अच्छे से सुखाया है और ये इस तरीके से निकल गया है और हमारी तिलोरी बहुत अच्छे से बनी है। और अब हम इसे फ्राई करेंगे। अब हम तिलोरी को तेल में अच्छे से फ्राई करेंगे। तेल में धुआं आ जाए तब तक हम वेट करेंगे। तेल का अच्छे से गर्म होना बहुत ज़रूरी है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम इसमें तिलोरी डालेंगे। तिलोरी हमारा गरम तेल में डालते के साथ ही एकदम रेडी हो गया है, कुछ इस तरीके से। तिलोरी को हम इतना ही पकाएंगे और इसे फटाफट हम निकाल लेंगे, वरना ये जलने लग जाएगा। और दोस्तों आप मानो इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है और ये बहुत टेस्टी भी होता है। और आप इसे छः महीने से साल भर तक अच्छे से स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसको स्टोर करना बहुत ही आसान है। आप इसको किसी भी जार में अच्छे से स्टोर करके रख सकते हो। देखो कितना अच्छा बना है हमारे तिलोरी। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब।